हेलो फ्रेंड्स, हम बात करेंगे हीरो मोटोकॉर्प के बारे में। देखिए, हीरो मोटोकॉर्प का अगर वीकली चार्ट देखेंगे तो आपको दिखाई देगा, पहले मंथली चार्ट देखते हैं। मंथली चार्ट देखेंगे तो आपको दिखाई देगा एकदम स्टॉक पहले जब से रजिस्टर हुआ है लगभग 2003 से, फिर आपको यहाँ पे एकदम बुलिश ट्रेंड में दिखाई दे रहा होगा। लेकिन 2017 से आपको दिखाई दिया होगा ये नेगेटिव ट्रेंड में है और दो हज़ार उन्नीस बीस आपने देखा होगा कि वैसे भी कोई सेल्स वगैरह हुई नहीं थी इन स्टॉक्स की और मार्केट पूरा बंद था, इंडस्ट्री बंद थी, तो और ज़्यादा गिरावट में स्टॉक आपको दिखाई दे रहे थे। लेकिन अगर हम बात करेंगे, देखिए पिछले साल से इस स्टॉक ने अच्छा खासा रनअप दिखाया है और अभी आपको एक अट्रैक्टिव प्राइस पर मिल रहा है, क्योंकि इसने जो हाई लगाया था लगभग 3600 के आसपास का, उसके बाद अच्छी खासी गिरावट आपको देखने को मिल रही है और ये 2700 के आसपास ट्रेड होता हुआ दिखाई दे रहा है और अभी अपने एक क्रूशियल सपोर्ट पर है। आप चाहें तो इस लेवल के आसपास बाइंग इनिशिएट कर सकते हैं। ये लॉन्ग टर्म के लिए बहुत शानदार स्टॉक है। अगर हम टिकर टेप में देखेंगे तो आपको सारी चेकलिस्ट ग्रीन दिखेंगी। फाइनेंशियल ट्रेंड की बात करेंगे तो पिछले जो साल का रेवेन्यू था, जो आपको अभी रिसेंट ईयर का रेवेन्यू घटता हुआ दिखाई दिया था और आपको प्रॉफिट्स भी डाउन होते हुए दिखाई दिए थे लास्ट ईयर के कंपैरिजन में, क्योंकि आपने देखा होगा कोविड के टाइम पे सारी चीज़ें बंद थी, बिल्कुल कोई सेल्स नहीं हुई थी इनकी और मार्केट बिल्कुल बंद पड़ा हुआ था। इस, इस वजह से ऐसे स्टॉक्स पर कुछ ज़्यादा ही इफेक्ट पड़ा था। तो देखिए, अगर अभी आपको ये देश की number one two wheeler company है, इलेक्ट्रिक व्हीकल में ही वर्क कर रही है, तो आप अगर अभी एक्युमुलेट करना चाहते हैं तो एक अच्छे प्राइस रेंज पर मिल रहा है। पिछले भी, पहले भी हमने इसी रेंज के आसपास बाय करवाया था इस स्टॉक को। अगर देखेंगे इस रेंज के आसपास हमने बाय करवाया था, फिर यहाँ पे स्विंग रेट के हिसाब से भी प्रॉफिट बुक किए थे। कई बार यहाँ पे रेजिस्टेंस फेस कर रहा था 2950 का, मैंने यहाँ पे बोला था कि स्विंग ट्रेड के हिसाब से आप प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। देखिए, फिर उसके बाद आपने फिर से एक बार फिर से यहाँ पे गिरावट हुई है और फिर से अट्रैक्टिव प्राइस पर आ रहा है। पिछले बार तो हमने 2650 के आसपास बाय किया था, अभी हम 2750 के आसपास बाय करेंगे, या फिर अगर आप वेट करना चाहते हैं तो 2600 के भी लेवल, 2650 के भी लेवल आपको आते हुए दिखाई दे सकते हैं, क्योंकि अभी इसके रिजल्ट आना बाकी है। और रिजल्ट देखिए, टीवीएस मोटर के देखेंगे तो रिजल्ट अच्छे आए थे, उसके बाद स्टॉक ने अच्छा खासा रनअप भी दिखाया है। अगर हम एमएसीडी की बात करेंगे तो एमएसीडी लाइन जीरो लाइन के जस्ट नीचे ट्रेड होना स्टार्ट हुई है, सिग्नल लाइन अभी ऊपर ही है। अगर हम बात करेंगे आरएसआई की तो आरएसआई आपको 36 की दिख रही होगी, वो भी थोड़ी वीक है। तो एमएसीडी और आरएसआई में वीकनेस बनी हुई है। आप अपना एनालिसिस कीजिए और उसके हिसाब से फिर इसमें निवेश कर सकते हैं। आपको हमारा वीडियो कैसा लगा हमें ज़रूर बताएं, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। Thanks for watching us.